हेलो बच्चों, मैं हूं शुभम गुप्ता और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं class tenth Hindi course A का एक और CHATTISGRAH Naubat Kahne Mein Ibadat. बच्चों, ये जो CHATTISGRAH है ये बड़ा कमाल का है। ये CHATTISGRAH एक सच्ची श्रद्धांजलि है एक महान दिग्गज को, एक लेजेंड को। श्रद्धांजलि यानी कि क्या? श्रद्धा रूपी अंजलि, श्रद्धा सहित अंजलि यानी कि सम्मान व्यक्त करना, श्रद्धा सहित अपना सम्मान व्यक्त करना। एक तिलांजलि भी होती है। इसका जिक्र आपने महाभारत वगैरह में सुना होगा कि जब कुरुक्षेत्र का युद्ध हुआ था तो दोनों पक्षों के योद्धा मरे थे और मतलब सूर्यास्त के बाद युद्ध जब समाप्त हो जाता था तो मरे हुए लोगों को तिलांजलि दी जाती थी। तिलांजलि देने का अधिकार केवल आपके अपनों का होता है, पर श्रद्धांजलि आपको कोई भी दे सकता है। अगर आपका कोई सगा संबंधी नहीं है, कोई मित्र भी है या बहुत दूर का रिश्तेदार है या कोई सिर्फ जानने वाला है तो वो भी दे सकता है। तो Naubat Kahne Mein Ibadat ये जो CHATTISGRAH है इसके लेखक है श्री यतीन्द्र मिश्र जी। ये CHATTISGRAH एक सच्चे दिग्गज दिग्गज के लिए सलामी है और साथ ही साथ ये CHATTISGRAH जो है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान जी के जीवन के बारे में है। ठीक है, ये CHATTISGRAH शुरू करने से पहले कुछ चार से पांच इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको बतानी ज़रूरी है, अननेसेसरी या इररेलेवेंट नहीं है। अगर आपको ये नहीं पता होंगी तो शायद CHATTISGRAH समझने में आपको दिक्कत होगी, क्योंकि कुछ ऐसे नाम है जैसे उनके चाचा के नाम, कौन-कौन से मंदिर है, कुछ बेसिक डिटेल्स मैं आपको दे रहा हूँ। उसके बाद हम डायरेक्टली स्टोरी पे जंप करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा मैंने आपको बताया था कि इस पाठ के लेखक यतीन्द्र मिश्र जी हैं और नौबत खाने में इबादत, देखिए नौबत खाना और इबादत है ना, नौबत खाने शब्द का अर्थ जानते हैं सबसे पहले। लेखक के बारे में आपको ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, यतीन्द्र मिश्र जी इनका नाम था। और आप इतना जान लीजिए कि यतीन्द्र मिश्र जी ने ये पाठ अपने अनुभवों के आधार पे भी लिखा है कि वो जितना जानते थे उस्ताद साहब को, बिस्मिल्लाह जी को, है ना, वो कितना जानते थे उनको, उनका इंटरेक्शन बहुत सीमित रहा है। पर साथ ही साथ बिस्मिल्लाह खान साहब ने अलग-अलग साक्षात्कार दिए हैं, इंटरव्यू दिए हैं अलग-अलग लोगों से या फिर मीडिया के सामने उन्होंने जीवन के प्रति अपने नज़रिए को सामने रखा। तो उससे भी उनकी रचनाओं से, उनकी शहनाई को सुन करके, उनसे मिल करके, इन सभी चीज़ों से थोड़ी-थोड़ी चीज़ें लेकर के या प्रेरणा लेकर के यतीन्द्र मिश्र जी ने ये पाठ लिखा है, है ना। ये आत्मकथा नहीं है, है ना, क्योंकि ये खुद नहीं लिखी है बिस्मिल्लाह साहब ने, पर ये उनके सम्मान में लिखी गई एक कथा है, ठीक है। तो <clears throat> ये लेखक के प्रमुख कार्य इतने ज़रूरी नहीं है। नौबत खाने में इबादत, सबसे पहले तो बच्चों प्रश्न आता है कि पाठ के टाइटल का क्या मतलब है। Naubat Kahne Mein Ibadat, इबादत शब्द का मतलब काइंड ऑफ हम सब जानते हैं। इबादत यानी कि क्या?
अपना रिस्पेक्ट देना, है ना, सम्मान व्यक्त करना या दुआ करना, प्रे करना, ये सबसे आसान मीनिंग है। कहीं पे भी प्रे करना यानी कि इबादत करना, ये एक उर्दू वर्ड है। अब नौबत खाना किसे कहते हैं बच्चों? नौबत खाना कहते हैं प्रवेश द्वार के ऊपर मंगल ध्वनि बजाने का स्थान। अब इससे मेरा क्या मतलब है? देखिए, सबसे पहले तो नौबत खाने शब्द में से आप खाना को अलग कर दीजिए और सिर्फ नौबत शब्द को देखिए, है ना। नौबत यानी कि इसका लिटरल मीनिंग होता है ध्वनि कक्ष। ऐसा कोई भी रूम जिसके अंदर या तो आप रियाज करने के लिए म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स या संगीत के वाद्य बजा रहे हैं, या फिर आप किसी के मनोरंजन के लिए बजा रहे हैं, ऐसा कोई भी रूम जिसके अंदर म्यूज़िक हो उसे आप नौबत कह सकते हैं, नौबतीय कह सकते हैं। पर नौबत खाना एज अ होल इसका क्या मतलब होता है? <clears throat> देखिए, पुराने ज़माने में नौबत खाना यानी कि प्रवेश द्वार के ऊपर वाली जगह, प्रवेश द्वार यानी कि आपका एंट्रेंस, घर का मेन एंट्रेंस। लेकिन ये आजकल के बच्चों को नहीं समझ में आता है क्योंकि आजकल के घरों में ये नहीं है। अभी अगर हम सब फ्लैट्स में रहते हैं तो मेन डोर के ऊपर तो कोई जगह है नहीं, या घरों में भी रहते हैं तो भी बहुत कम होता है ये आजकल। पर पहले क्या होता था कि बड़े-बड़े घरों में, जैसे हवेलियाँ हैं या राजमहल है, तो मतलब राजमहल में घुसने से पहले एक बहुत बड़ा सा द्वार आता था, आपको याद होगा, आर्च खम जैसा, है ना। वो ऊपर से सी शेप में होता था और काफ़ी ऊंचा होता था। एक बहुत बड़ा गेट होता था जिसे मेन गेट कहते थे या मुख्य द्वार। उस मुख्य द्वार से होते हुए आप राजमहल, हवेली या बंगले के मेन गेट तक, सॉरी, असली गेट तक पहुंचते थे या फ्रंट गेट तक पहुंचते थे, है ना। तो ये बहुत बड़ा ये जो बाहर का जो मुख्य द्वार था उसके ऊपर एक छोटी सी जगह बना दी जाती थी। वो कोई कमरा हो सकता है या बस कोई प्लेटफॉर्म हो सकता है कि वहाँ पे बस कोई खड़ा हो सके या बैठ सके। वहाँ पे बैठ करके या खड़े होकर के संगीत बजाने का प्रचलन था। क्यों? क्योंकि हिंदी साहित्य और सभ्यता में ये माना जाता है, हिंदुस्तान की सभ्यता में, कि आपके घर में अगर खुशी है, मतलब सुख हो, दुख हो या देवी देवताओं का वास हो, कोई भी शुभ या मंगल चीज़ यदि आपके घर में आ रही है या फिर कोई अतिथि है जो मंगल कामना से आपके घर में आ रहा है, तो वो प्रवेश द्वार से आएगा, <clears throat> है ना। कोई भी शुभ वस्तु या देवी देवता का भी वास हो या उन्हें भी आना हो तो वो प्रवेश द्वार से ही आएंगे। चोर चपाटे तो है नहीं कि पीछे की दीवार फान करके आएंगे। इसीलिए उसके ऊपर जगह बनाई जाती थी प्रवेश द्वार के ऊपर कि इनका स्वागत करने हेतु <clears throat> आप अलग-अलग म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स बजा सके। तो उस जगह को नौबत खाना कहते थे। Naubat Kahne Mein Ibadat, इस CHAPTER का बहुत इम्पोर्टेंट, सॉरी, इस CHAPTER के नाम का बहुत इंपॉर्टेंट मतलब है जो आपको पाठ में आगे पता चलेगा कि नौबत खाना किसे कहा जा रहा है और इबादत किसके प्रति की जा रही है। प्रति यानी कि किसके लिए, प्रार्थना किसी ना किसी के लिए या किसी ना किसी रीज़न से तो करोगे ना।
एनीवेज, आपको जो तीन चार इंपॉर्टेंट डिटेल्स पता होनी चाहिए वो है कि उस्ताद साहब का जन्म जो है वो डुमराव में हुआ था। डुमराव कहाँ है? बिहार में एक छोटा सा गांव है डुमराव, है ना। डुमराव गांव जो है वो केवल दो कारणों की वजह से मशहूर है। पहला कारण क्या कि डुमराव जो है वहाँ पे शहनाई के लिए जो एक नरकट घा घास होती है, <clears throat> ये मैं आपको आगे बताऊंगा डिटेल में समझा करके इमेज के ज़रिए, आप टेंशन मत लीजिए। इतना समझिए फ़िलहाल के लिए बेसिक इंट्रोडक्शन के लिए कि नरकट करके एक घास होती है जो डुमराव में सोन नदी, सोने की नदी आप ऐसे याद रख सकते हैं, सोन नदी के किनारे पाई जाती है। उसके किनारे पे ऐसी बहुत सारी घास उगती है। तो वो जो घास है उसका इस्तेमाल किया जाता है शहनाई बजाने में। तो दुनिया भर में या दुनिया भर में नहीं तो आसपास जितनी भी शहनाई है सबके लिए नरकट घास जो है, क्योंकि नरकट घास लगती ही है, वो मस्ट है शहनाई बजा सॉरी बजाने के लिए नहीं, बनाने के लिए। बजाओगे तो तब ना जब शहनाई होगी, और शहनाई बनेगी तब या शहनाई होगी तब जब उसमें नरकट घास पड़ेगी। तो डुमराव नरकट की वजह से मशहूर है। सोने की नदी या सोन नदी के किनारे पे, सोने की नदी सही नहीं है, ये याद रखने के लिए आपको याद रखना है, नदी का वास्तविक नाम सोन नदी है। तो डुमराव के गांव में जो बिहार में, बिहार भूल जाइए, डुमराव में सोन नदी के किनारे आ, ये घास उगती थी जिससे शहनाई बनाई जाती है, इसके लिए डुमराव मशहूर है। और एक सिंपल सा रीज़न है डुमराव मशहूर है क्योंकि उस्ताद साहब का जन्म वहाँ पे हुआ था, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब का, और वो तो शहनाई के सबसे बड़े दिग्गज माने जाते हैं, है ना। जैसे सचिन तेंदुलकर को गॉड ऑफ क्रिकेट कहा जा सकता है, उसी तरह से इन्हें गॉड ऑफ शहनाई कहा जा सकता है, है ना। उस्ताद नाम इसलिए इन्हें दिया गया। देखिए, इनका जन्म का नाम अमीरुद्दीन था। उस्ताद बिस्मिल्लाह साहब का जन्म से नाम अमीरुद्दीन था। बिस्मिल्लाह नाम इन्हें इनके दादाजी ने दे दिया, है ना। उस्ताद यानी कि आप कह सकते हैं जादूगर या मास्टर, है ना। <clears throat> जैसे कि अंगराज कर्ण जो थे उन्होंने धनुर्विद्या में मास्टरी हासिल कर ली थी। इसके लिए हिंदी में बेटर वर्ड होता है पारंगत हो जाना, कि जब आप किसी कला में निपुण हो जाते हैं या पारंगत हो जाते हैं तो आपने उस कला की मास्टरी प्राप्त कर ली है, कि अब आप उसमें मास्टर बन गए हैं, आप उस कला को या उस काम को बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं, है ना। तो ये एक बात है। तो उस्ताद यानी कि जादूगर या फिर <clears throat> मास्टर हासिल कर मास्टरी हासिल कर ली, कमाल का काम करने लगे। और इनका जन्म 21 मार्च 1916 में हुआ, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना, आप देख सकते हैं। और मृत्यु 2006 में, खैर करीब 90 साल जिए ये, एक दशक। इन्हें भारत रत्न मिल चुका है, ये पाठ में है सब, ये मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन कभी नहीं दे रहा। शुभम सर पढ़ा रहे हैं तो मतलब CHAPTER में है और एग्ज़ाम में आ सकता है या नहीं भी आए तो CHAPTER में है, इसलिए पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो इन्हें भारत रत्न मिल मिला मिल चुका है। इनके जन्म का नाम अमीरुद्दीन है, इनके बड़े भाई का नाम शमसुद्दीन है, दोनों के बीच तीन साल का अंतर है, ठीक है।
और इनके पिताजी जो हैं ये शहनाई बजाया करते थे डुमराव के जो महाराजा है उनके, क्योंकि इनका जन्म डुमराव में हुआ तो पिताजी डुमराव में रहते थे, तो डुमराव के राजा की दरबार में ये शहनाई बजाई करते थे, बजाया करते थे। देखिए, इनका जन्म 1916 को हुआ है, भारत की आज़ादी से पहले। भारत की आज़ादी के बाद आयरन मैन ऑफ इंडिया ये सरदार वल्लभ भाई पटेल ने सभी रियासतों के नवाबों, राजाओं, महाराजों, सम्राटों को एक छत्र के नीचे, संविधान के नीचे ला दिया। पर भारत की आज़ादी से पहले बहुत सारे नवाब थे, बहुत सारे राजा महाराजा हुआ करते थे और सबकी अपनी दरबारें होती थी और अपने मनोरंजन के लिए अलग-अलग संगीतकारों को वो वहाँ पर बुलाते थे। तो इनके पिता डुमराव, क्योंकि ये डुमराव में रहते थे पहले, डुमराव के राजा के यहाँ पे दरबार में शहनाई बजाते थे। अब आपको ये याद रखना है कि इनका जन्म डुमराव में हुआ अमीरुद्दीन जी का, यानी कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब का। लेकिन जब ये छः वर्ष के थे तभी ये बनारस आ गए। पाठ में कई नाम इस्तेमाल किए गए हैं, बनारस, काशी, वाराणसी, पंचगंगा घाट, इन सभी नामों का संबोधन एक ही शहर को जा रहा है, काशी को, है ना, काशी को जा रहा है संबोधन। यानी कि इन पांचों में से या चारों में से कोई भी शब्द आए, इन सब का एक ही मतलब है, ये एक ही शहर का जिक्र कर रहे हैं इनके। और हाँ, ये जब छः वर्ष के थे अमीरुद्दीन या उस्ताद साहब, तो ये आ गए यहाँ पे बनारस, इनके ननिहाल। ननिहाल यानी कि क्या, आपके नाना जी का घर कहाँ है। ये बहुत आसान तरीका होता है याद रखने का, या इसका असली अर्थ होता है कि आपके माता के या आपके मदर के साइड के रिलेटिव्स, आपके माता के अपने सगे संबंधी कहाँ रहते हैं। तो इनके नाना जी और इनके माता का घर जो है वो यहाँ पे था बनारस में, तो ये बनारस आ गए। इनके एक चाचा, माफ़ कीजिएगा, इनके एक मामा है जिनका नाम पाठ में दिया गया है, अली बख्श, है ना। उन्होंने ही इन्हें शहनाई बजाना सिखाया था, यानी कि उस्ताद साहब को शहनाई बजाना उनके मामा अली बख्श ने सिखाया था। मामा यानी कि उनकी माता के भाई ने। पाठ में दो मंदिरों का जिक्र है, एक बालाजी मंदिर है और दूसरा मंदिर कौन सा है, विश्वनाथ मंदिर, है ना। बालाजी मंदिर यानी कि श्री संकट मोचन हनुमान जी का मंदिर, विश्वनाथ यानी कि देवों के देव हर हर महादेव का मंदिर, है ना, स्वयं महा स्वयं महादेव का मंदिर है। तो आ, ये लोग पाठ में एक शब्द का जिक्र किया गया है, देवड़ी यानी कि चौखट। चौखट यानी कि क्या आपको पता होगा, चौखट यानी कि जो आपका मेन गेट है या फिर जो दरवाज़ा है उसके ठीक सामने। लोग कहते हैं ना चौखट लांग के यहाँ मत आओ या चौखट लांग दी घर की, यानी कि घर का जो आप कह सकते हैं सबसे बाहरी पेरीमीटर है, सबसे बाहर का जो बाउंड्री है घर के दरवाजे का, उसे हम चौखट कहते हैं। चौखट हमेशा दरवाजे से जुड़ा ही होता है, याद रखना।
है ना। कुछ लोग सोचते हैं कि यार चौखट नहीं है, दरवाज़ा है, उससे चार पांच कदम आगे चौखट होगा। नहीं, आप यूँ समझ लीजिए कि आप दरवाजे से जैसे बाहर पाँव रख रहे हैं, आप चौखट के बाहर पाँव रख रहे हैं। तो ये मंदिर के चौखट पे इनके मामा जो है और इनके पिताजी जो हैं वो शहनाई बजाया करते थे। कौन से मंदिर? बालाजी के मंदिर पे, ठीक है। और उस्ताद साहब ने पाठ में भी ये बात कही है, मैं वही बता रहा हूँ जो पाठ में लिखा गया है कि उस्ताद साहब यतीन्द्र मिश्र जी जो लेखक हैं, उन्होंने उस्ताद साहब को हमेशा याद किया है एक गुरु के तौर पे। और वो हमेशा कहते थे कि उस्ताद साहब तो कहा करते थे कि जो बीत जाता है वो गुज़र नहीं जाता, रह जाता है कायनात में, है ना। और खान साहब जो हैं, भले ही वो एक मुस्लिम थे, पर जैसा मैंने बताया उन्होंने, उनके परिवार वालों ने, वो मुस्लिम है तो उनके परिवार वाले भी मुस्लिम होंगे, उन्होंने मंदिर की चौखटों पर भी शहनाई बजाई है। तो उन्हें किसी बात की शर्म नहीं थी कि नहीं हम अगर सच्चे मुसलमान हैं तो हम यहाँ नहीं बजाएंगे, वहाँ नहीं बजाएंगे। उस्ताद साहब तो हमेशा कहते थे, है ना, कि संगीत तो वो चीज़ है जिसमें जात पात कुछ नहीं होता यारो, संगीत किसी मज़हब का बुरा नहीं चाहता। और ये हमेशा संगीत के साथ खड़े रहते थे, यही कहते थे मैं ना हिंदू के साथ खड़ा हूँ ना मुसलमान मुसलमान के साथ, मैं ना गीता के साथ खड़ा हूँ ना कुरान के साथ, मैं खड़ा हूँ संगीत के साथ। और संगीत किसी मज़हब का बुरा नहीं चाहता, वो तो किसी मज़हब का होता ही नहीं है, है ना। और इसीलिए पाठ में भी ये मेंशन किया गया है कि उस्ताद साहब ने मंदिरों में भी शहनाई बजाई। विश्वनाथ मंदिर में हर साल एक प्रतियोगिता होती थी संगीत से जुड़ी, जहाँ पे सिर्फ शहनाई बजाने वाले नहीं, अगर आपको कोई भी म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट बजाना आता है विश्वनाथ महादेव के, देवों के देव के मंदिर में, वहाँ पे आप जा कर के अपनी कला दिखा सकते थे, है ना। तो ये वहाँ पे भी जाके पार्टिसिपेट करते थे। ये लोग मंदिर में भी शहनाई बजाते थे और मुहर्रम के समय भी ये शोक धुन या मुहर्रम के समय भी शहनाई बजाते थे। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हो गया था और तिरंगा पहली बार लहराया गया था लाल किले पे, तब भी इन्हें ये अवसर मिला था, इन्हें स्वयं भारत सरकार ने बुलाया था कि आप आके शहनाई बजाइए लाल किले पे। तो सोचिए कितना बड़ा कद था। आज हम इन्हें नहीं जानते, पर आपके दादा दादी ने इनका नाम ज़रूर सुना होगा या नाना नानी ने। <clears throat> ये उस्ताद बिस्मिल्लाह जी कितने हंसमुख व्यक्ति थे, है ना। सदैव कहते थे संगीत किसी मज़हब का नहीं है, मुझे भी किसी मज़हब का मत समझो। हमेशा ईश्वर से दुआ करते थे, है ना, कि ये एक सच्चे मुसलमान थे। ऐसा नहीं है कि ये कहते थे कि संगीत किसी मज़हब का नहीं है और मंदिर के चौखट पे ये शहनाई बजाते थे तो लोगों को लगता था अरे ये तो मतलब ना मुस्लिम थे ना हिंदू थे। इन्होंने अपने धर्म के प्रति भी आस्था रखी है। ये एक सच्चे मुसलमान थे और पाठ में भी लिखा गया है कि ये रोज़ की पांच वक्त की नमाज अदा करते थे, जो एक सच्चे मुसलमान को करनी चाहिए। लेकिन ये मंदिर की चौखट पे भी शहनाई बजाते थे, मंदिर के आंगन या प्रांगण में भी शहनाई बजाया करते थे। और नब्बे साल ये जिए और नब्बे साल पांचों वक्त की नमाज में, है ना, इन्होंने हमेशा अपने ईश्वर से यही कहते थे कि खुदा कभी तो मुझसे खुश होगा और अपनी झोली में से संगीत का फल निकाल करके मुझे दे देगा। तो चलिए शहनाई, अब देखिए शहनाई जो है पाठ को पाठ में इस तरीके से शहनाई का वर्णन है कि शहनाई जो है उसका पौराणिक भारत में, आप ये पढ़ सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, शहनाई का पौराणिक भारत में या वैदिक संस्कृति में कोई खास वर्णन या डिस्क्रिप्शन नहीं है। अगर आप वेदों को पढ़ेंगे या फिर बाकी चीज़ों को पढ़ेंगे भारत के, मतलब रामायण, महाभारत जो युगों पहले हुए थे, त्रेता युग, द्वापर युग, है ना, तो इनमें शहनाई का मतलब ये आपको कहीं दिखता नहीं है, इसका अकरेंस नहीं है, कहीं शहनाई का जिक्र नहीं किया गया है। लेकिन शहनाई को संगीत शास्त्र में लिया गया है और शहनाई को सभी सभी मतलब शहनाई को सभी म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स का या सभी संगीत वाद्यों का शहंशाह माना जाता है, है ना। जैसा यहाँ का लोकप्रिय वाद्य यंत्र में से एक है शहनाई, जिसका प्रयोग शास्त्रीय संगीत से लेकर हर तरह के संगीत में किया जाता है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब को सबसे प्रसिद्ध संगीत वादक माना जाता था। अब ज़रा इस इमेज को देखिए, ये शहनाई है, यहाँ से आपको फूंक मारनी है, माफ़ कीजिए, यहाँ से आपको फूंक मारनी है, एक सेकेंड, सॉरी, हाँ, यहाँ से आपको फूंक मारनी है, यहाँ से ध्वनि निकलेगी। और शहनाई में याद रखिएगा फूंक गीली नहीं होनी चाहिए, है ना। जैसे मैं इंटरव्यू सुन रहा था, छोड़िए मैं वो नहीं बताऊंगा, लेकिन शहनाई में फूंक गीली होगी अगर तो शहनाई नहीं बजेगी। और ये ऑरेंज वाला पार्ट जो आप देख रहे हैं जहाँ पे इतने सारे छेद हैं, ये ऑरेंज वाले पार्ट को जब आप खोल के निकाल के देखेंगे तो अंदर घास जैसे बहुत सारे होते हैं, है ना। मैं कोशिश करूँगा कि आपको इमेज दिखाई जाए। घास से बनाई जाती है ये, है ना, इसके अंदर घास होती है, उसी घास का नाम नरकट होता है। ये घास जो होती है ये आम घास नहीं होती, ये खोखली घास होती है। इसलिए जब इस घास के ज़रिए या थ्रू दिस ग्रास, जब आप इस घास के ज़रिए हवा फूंकते हैं तो हवा से एक अजीब ही स्वर निकलता है, एक अजीब सी आवाज़ निकलती है। तो इसके मिडल सेक्शन जो है ये हॉलो होता है, अंदर से खोखला होता है, उसमें ये घास होती है, घास भी खोखली होती है, नरकट घास की ये विशेषता है। अभी जैसा मैंने बताया अमीरुद्दीन उर्फ बिस्मिल्लाह खान, इनका जन्म का नाम अमीरुद्दीन था। आप ये पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तब तक मैं साइड बाय साइड आपको कहानी आगे बताता रहता हूँ, है ना। तो इनके भाई जो थे, इनका नाम मैंने आपको क्या बताया था, मैं जानता हूँ एक बार में याद नहीं होता, पाठ में आपको सिर्फ दो नाम याद रखने हैं बच्चों, सॉरी तीन। एक तो अमीरुद्दीन जी का कि ये उस्ताद साहब का ही दूसरा नाम है। दूसरा इनके एक मामा है अली बख्श, उनका नाम क्यों याद रखना है, क्योंकि अली बख्श जी ने ही उस्ताद साहब को शहनाई बजाना सिखाया था। और तीसरा नाम शमसुद्दीन जी का, शमसुद्दीन अमीरुद्दीन। शमसुद्दीन कौन थे? इनके बड़े बड़े भाई थे।
अब होता क्या था कि अमीरुद्दीन जी या फिर उस्ताद साहब के परिवार में सब शहनाई ही बजाया करते थे। इनका पारिवारिक पेशा ही था, यानी कि इनके दादाजी बजाते थे, इनके नाना जी, इनके मामा जी, इनके इनके मामा अली बख्श और इनके बड़े भाई, और वो भी सीखना चाहते थे। तो होता क्या था कि जब ये कुछ छः सात साल के थे तो ये हमेशा अपने परिवार वालों को, अपने मामा लोगों को राग की बात करते हुए सुनते थे, रागों की। बच्चों राग क्या होता है? अलग अलग स्वर आप कह सकते हैं, है ना। संगीत में कई तरह के स्वर होते हैं, हर राग का अपना एक महत्व होता है। एक राग गाने का मतलब है एक स्वर से वो पूरा गाना गाना, है ना। और राग अलग-अलग तरह के होते हैं, भीमपाला, मुल्तानी, इतना आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। कहानी इस प्रकार से है कि अमीरुद्दीन जब बचपन में ये सारे नाम सुनते थे, ये भीमपाला, मुल्तानी, तो उन्हें कुछ समझ में नहीं आता था, क्योंकि वो अपने मामा और चाचा को बात करते हुए सुनते थे और इनके परिवार में सभी शहनाई बजाते थे। तो ये सोचते थे यार ये क्या है, भीमपाला, मुल्तानी, मुल्तानी मिट्टी की तो बात नहीं कर रहे ना, मतलब इन्हें समझ नहीं आता था। पर बाद में ये शहनाई के बहुत बड़े वादक बन गए, है ना। और ये जो है ये हर दिन अपना आ, अपना हर दिन जो है ये शुरू करते थे शहनाई बजाने से बालाजी मंदिर में। ये हमेशा इनके जो मामा थे अली बख्श, वो भी हमेशा प्रतिदिन यानी कि रोज़ जो है बालाजी मंदिर पे शहनाई बजाते थे और इन्होंने भी वही किया। मंदिर के स्तंभों को रोज़ नए नए राग सुनाते थे। कौन? ये उस्ताद बिस्मिल्लाह साहब। उस्ताद बिस्मिल्लाह साहब तो जब छोटे थे तो तब उनको राग समझ में ही नहीं आते थे, पर इनके मामा अली बख्श ने जैसे जैसे इनको सिखाया ये बड़े होते गए। फिर ये भी अपने परिवार की तरह बालाजी मंदिर या श्री संकट मोचन के मंदिर के द्वार पे शहनाई बजाने लगे। और ऐसा लगता था कि मंदिर के जो पिलर है, स्तंभ है, उन्हें रोज़ नए नए राग सुनाते थे, गा करके नहीं, सिर्फ फूक मार करके। इसलिए शहनाई बजाना इतना आसान नहीं है। भीमपाला, भैरव राग, मुल्तानी, ये सब सुनने मिलते थे। इनके नाना जो थे वो भी शहनाई बजाते थे और मंदिर की दहलीज पे ये आप देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये यहाँ पे है। डयोड़ी पे शहनाई बजाकर अपने दिनचर्या का अपने दिनचर्या का आरंभ आरंभ करते थे। वे विभिन्न रियासतों के दरबार में बजाने का काम भी करते थे। किसकी बात की जा रही है? इनके मामा सादिक हुसैन और अली बख्श। सादिक हुसैन जी का नाम आपको इतना नहीं भी याद रहे तो चलेगा, याद रख पाए तो अच्छे हैं, पर जैसे मैंने आपको बताया अली बख्श जी का नाम ज़रूर याद रखिए। इनके दो मामा थे, सादिक हुसैन और अली बख्श। अली बख्श का नाम याद रखिएगा क्योंकि अली बख्श जी ने ही इन्हें शहनाई बजाना सिखाया। ऐसा नहीं है कि सादिक हुसैन साहब ने मदद नहीं की, उन्होंने भी सिखाया है, पर अली बख्श जी का नाम ज़्यादा एम्फेसिस के साथ पाठ में लिया गया है। तो यहाँ तक सबको क्लियर है, पंचगंगा घाट पर स्थित बालाजी मंदिर, है ना। जैसा मैंने बताया कि ननिहाल में चौदह साल की उम्र से ही बिस्मिल्लाह खान ने बालाजी के मंदिर पर रियाज करना शुरू कर दिया। इनके मामा अली बख्श और सादिक हुसैन के साथ ही ये भी जा कर के, है ना, मंदिर की चौखट पे आ, सीखने लगे, उन्हें देख देख करके, देख देख करके, और चौदह साल में ये भी बालाजी मंदिर जाते थे। अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, इनके घर से, ये अपने ननिहाल में रहते थे, अपनी मम्मी के घर में, यानी कि बनारस में। बनारस, वाराणसी, काशी, पंचगंगा घाट सब एक ही है, वहाँ रहते थे। और अपने घर से बालाजी मंदिर जाना, चौदह पंद्रह साल के थे ये, आप ही की उम्र के कुछ थे, है ना। टेंथ के बच्चे भी कुछ कितने पंद्रह सोलह साल के होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो जब ये आपकी उम्र के थे करीब बच्चों, तो ये अपने घर से जब जाते थे बालाजी मंदिर रियाज करने के लिए, मामा लोगों से सीखने के लिए, मंदिर की चौखट पर शहनाई बजाने के लिए, तो कई रास्ते थे इनके घर से मंदिर जाने के। तो ये हमेशा वो रास्ता चुनते थे जिससे, जिस, जिसके थ्रू या जिस रास्ते में रसूलन बाई और बतूलन बाई का घर जो है वो पड़े। रसूलन बाई और बतूलन बाई कौन थी? रसूलन बाई और बतूलन बाई पौराणिक भारत की बहुत मशहूर संगीत संगीतकार थे। ये सिंगर थे, ये गाना गाते थे, ये कोई वाद्य नहीं बजाते थे, म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स नहीं बजाते थे जैसे उस्ताद साहब शहनाई बजाते थे, ये गाना गाते थे। और याद रखिएगा, संगीत में राग होते हैं। जब मैं लोगों से कहता हूँ राग, तो लोगों को लगता है राग म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट से बजाया जाता है या गा करके बताया जाता है। देखिए, राग संगीत में होता है और संगीत दोनों होता है। संगीत म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट से बजाते हैं जिसे, या ध्वनि या साउंड को भी आप संगीत कह सकते हैं, और कोई गा रहा है उसको भी आप संगीत कह सकते हैं, है ना। तो आ, दोनों में राग होते हैं। तो ये जो रसूलन बाई और बतूलन भाई जो हैं, या बाई, भाई नहीं, बाई, बाई, ये दोनों स्त्रियां थी और ये दोनों, आपने इनका नाम नहीं सुना होगा, बीसवीं शताब्दी में बहुत बड़ी सिंगर थी। तो आ, अमीरुद्दीन या उस्ताद साहब हमेशा वो रास्ता चुनते थे जिससे इन दोनों का घर बीच में आए रास्ते में। और ये जब भी सुनते थे, जाते थे वहाँ से, तो उन्हें इनके घर से, रसूलन बाई और बतूलन बाई के घर से ठुमरी, टप्पे, दादरा, ये सब अलग-अलग गानों के प्रकार है, इतना आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आगे क्या होता है कि संगीत उन्हें पसंद आने लगा, है ना, कि और जैसा मैंने कहा कि वो जाने का ऐसा रास्ता चुनते थे जहाँ रसूलन और बतूलन भाई का गीत सुनाई देता है। और बाद में अनेक साक्षात्कारों में, इंटरव्यूज़ में, जब ये बहुत मशहूर हो गए, उस्ताद साहब शहनाई में, तो बहुत लोगों ने पूछा शहनाई में आपकी रुचि कैसे आई, आप संगीत में कैसे घुसे? तो उस्ताद साहब तो कहते थे कि देखो यार, यारो मतलब मेरे परिवार में तो सब शहनाई बजाते थे, तो मेरी रुचि बचपन से शहनाई बजाने में थी, लेकिन दो ऐसी लड़कियां, माफ़ कीजिए, दो ऐसी औरतें हैं या सिंगर्स हैं जिन्होंने भी संगीत का महत्व मेरे जीवन में स्थापित करने में बहुत ही इम्पोर्टेंट या महत्वपूर्ण योगदान दिया, और वो रसूलन बाई और बतूलन बाई थी, क्योंकि मैं इनका गाना सुन कर के मग्न हो जाता था, है ना। और संगीत शास्त्र में सुषिर वाद्यों में गिना जाता है। किसे गिना जाता है? शहनाई को। सुषिर वाद्य ये शब्द पाठ में इस्तेमाल किया गया है। सुषिर यानी कि छेद। ऐसा कोई भी म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट बच्चों जिसमें छेद हो, शहनाई में छेद है, मैंने आपको दिखाया था, एक और बार दिखा देता हूँ। शहनाई में छेद है, है ना, छेद से तो फूंक मार रहे हो और ऊपर भी छेद है, तो शहनाई में छेद है, शहनाई में छेद है, बांसुरी में छेद है, बहुत सारे म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनमें छेद होता है, शायद माउथ ऑर्गन में भी छेद होता है, है ना। आई मे बी रॉन्ग, मैं श्योर नहीं हूँ, पर जिनमें भी छेद होता है वो सारे सुषिर वाद्य कहा जाते हैं, है ना। तो जैसा मैंने आपको बताया था पाठ में आगे इसका जिक्र किया गया है। किसका जिक्र किया गया है कि उस्ताद जो है उनको जैसा मैंने बताया उस्ताद नाम इसलिए पड़ा क्योंकि वो जादूगर थे शहनाई के, और साथ ही साथ बिस्मिल्लाह नाम इन्हें इनके दादाजी ने दिया। और शहनाई में जो नरकट घास का इस्तेमाल होता है, जो मैंने आपको बताया था, वो डुमराव में पाई जाती है, है ना। रीढ़ होती है, उसको आप रीढ़ कहो या नाड़ी कहो, है ना, एक नाड़ी लगानी पड़ती है। मैं कुछ अलग नहीं बता रहा, ध्यान दो थोड़ा, या शायद अगर मैं गलत तरीके से बता रहा हूँ तो I am sorry. मैंने जो पहले बताया था मैं उसी को वापस बता रहा हूँ, मैं आपको कंफ्यूज नहीं कर रहा। जैसा मैंने बताया था शहनाई के अंदर नरकट घास का प्रयोग होता है। कैसे होता है नरकट घास का प्रयोग? जो सेंटर पोर्शन होता है या बिचला स्तर जो होता है शहनाई का, वो खोखला होता है, तभी तो हवा जाएगी ना अंदर से बाहर, और उसके अंदर नरकट घास डाली जाती है। घास भी खोखली होती है, है ना, ये एक विशेष प्रकार की घास होती है। तो नरकट घास को आ, नाड़ी, रीढ़, अलग अलग तरह की चीज़ें कही जाती है, पर आपको इतना याद रखना है नरकट घास, बस वो घास जो है वो सोन नदी में पाई जाती है डुमराव में, जहाँ बिस्मिल्लाह साहब का जन्म हुआ था। ठीक है, तो तो और हाँ, पाठ में ये भी लिखा गया है कि शहनाई शब्द जो है, अब मैं आपको यहाँ से समझाता हूँ। देखिए शहनाई शब्द जो है, केवल शब्द की ओर ध्यान दीजिए। शहनाई शब्द में आप नाई शब्द को देखिए। जब हम नाई शब्द को देखते हैं तो हमको वो बाल काटने वाला नाई लगता है। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
कुछ लोग नाई बोलते हैं ना अभी बाल काटने वालों को, ज़्यादातर लोग तो बार बार सब चीज़ें बोलते हैं। एनीवेज, शहनाई शब्द में नाई जो है ये जो है ये उर्दू से लिया गया शब्द है। नाई यानी कि क्या? नाई यानी कि नाड़ या फिर रीढ़ को बोला जाता है। ना, नाद हटा दीजिए, रीढ़। रीढ़ यानी कि क्या? जैसे इंसानों की रीढ़ की हड्डी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। शहनाई की भी रीढ़ जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। रीढ़ यानी कि रीढ़ किसे कहते हैं? ये जो सेंटर पोर्शन होता है बच्चों, इसे शहनाई की रीढ़ कहते हैं, है ना। इसे इंसान की तरह देखिए, ये आपका सर, ये आपकी टांगे, बीच में रीढ़ की हड्डी। उसी तरह से शहनाई की भी जो सेंटर पोर्शन है उसे रीढ़ कहा जाता है और इसी में नरकट घास घुसती है। आगे और पीछे नरकट घास नहीं है, बीच में नरकट घास है, है ना। और शहनाई के नाई का अर्थ मैंने आपको बताया रीढ़, और शहन या शह यानी कि शहनशाह, कि ये सभी वाद्यों का या सभी म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स का एक तरह से राजा है, है ना। ऐसा आप समझ सकते हैं। और कई गीतों में इसका उपयोग हुआ है। और जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो थे ये हमेशा पांच वक्त की नमाज़ पढ़ते थे, है ना, और हमेशा ईश्वर से सच्चे सुर को पाने की प्रार्थना करते थे, है ना। हमेशा ईश्वर से कहते थे कि कभी तो खुदा मुझसे खुश होकर के संगीत का सच्चे सुर का फल जो है वो मेरी झोली में डाल देगा, कि मेरे मालिक मुझे एक सच्चा सुर दे दे जिसके तासीर से सच्चे मोती की तरह अनगढ़ आंसू उमड़ आए। ये पाठ में एग्जैक्ट लाइन लिखी गई है कि मेरे मालिक, हे मेरे मौला, हे मेरे ईश्वर। ये ये कि ये क्या कर रहे हैं, ये प्रार्थना करते थे अस्सी साल नब्बे साल जितना दिए रोज़, जितना जिए रोज़ पाँच साल, माफ़ कीजिए दिन में पांच बार नमाज़ पढ़ते थे और ईश्वर से यही कहते थे कि मेरे मालिक, हे मेरे मौला भगवान, मुझे एक सच्चा सुर दे दे, है ना। ऐसा सच्चा सुर जिसके तासीर से यानी कि जिसके प्रभाव से, जिसके इम्पैक्ट से सच्चे मोती की तरह अनगढ़ आंसू निकल आए। अनगढ़ यानी कि दिल से निकले आंसू, मगरमच्छ के आंसू नहीं, जो आंसू दिल से आए। होता है ना बच्चों हम सबके साथ कि हम कोई देशभक्ति वाली फिल्म देख रहे हैं और एकदम से हम काफ़ी इमोशनल हो जाते हैं, आंसू अपने आप निकल आते हैं। या एकदम से शहनाई, माफ़ कीजिएगा शहनाई नहीं, राष्ट्रगान बजने लगता है देश का और हम मतलब खुश होने लगते हैं, एनर्जी काफ़ी बढ़ जाती है एकदम से, है ना। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं कभी-कभी। और कभी-कभी जब भी हमारे हमारे देश का कोई जवान शहीद हो जाता है तो काफ़ी क्रोधित भी हो जाते हैं, इमोशनल हो जाते हैं, भावुक हो जाते हैं। तो ये इमोशंस जो है ये अपने आप हो रहे हैं, है ना। तो वो ईश्वर से ऐसा सुर मांगते थे जिसे सुनकर ही लोगों की आंखों से आंसू हो जाए। वो सुर इतना सच्चा होना चाहिए, है ना।
और बहुत बड़ा संगीतकार बनने के, इससे क्या पता चलता है कि ये प्रार्थना में हमेशा ईश्वर से सुर मांगते थे। इससे क्या पता चलता है कि इतने बड़े संगीतकार बनने के बाद भी, भारत रत्न, पद्म भूषण जैसे बड़े-बड़े भारत के पुरस्कार जीतने के बाद भी इन्होंने संगीत की खोज नहीं छोड़ी। बच्चों, मैं आपसे भी यही कहूँगा, दो मिनट के लिए पाठ साइड में रखिए और सुनिए मेरी बात। एक छात्र के रूप में आपका क्या कर्तव्य है कि आप हमेशा पढ़ाई करते रहे? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। अरे आपको ज्ञान या नॉलेज लेने के लिए पढ़ाई करने की ज़रूरत ही क्या है? पढ़ाई करना इम्पॉर्टेंट है, पर अगर कोई बंदा बिल्कुल ना पढ़े, अनपढ़ रहे, स्कूल में ना जाए, तो क्या वो ज्ञान नहीं सीख सकता? बिल्कुल सीख सकता है। समाज में देख करके सीख सकता है, माता-पिता से सीख सकता है, गुरुओं से सीख सकता है, है ना, या फिर अपने दोस्तों से। कई जगह ज्ञान भरा पड़ा है, है ना। लेकिन ज्ञान की खोज कभी बंद नहीं करनी है। सच्चा खोजी वही है जो ऐसा नहीं है कि एक खजाना मिल गया खुश हो गया और उस खजाने की धनराशि से ऐश करके पूरा जीवन निकाल दिया। सच्चा खोजी वही है जो खोज नहीं बंद करता। उसी प्रकार सच्चा ज्ञानी वही है जो ज्ञान को ग्रहण करना नहीं बंद करता। चलिए पाठ पर पे पाठ पे वापस आते हैं। और फुर्सत के समय वे उस्ताद और अब्बा जान के काम को याद कर अपने पसंद की सुलोचना, सुलोचना जी पर भी आएंगे। उससे पहले और कुछ बातें हैं जो मेरे को आपको बतानी है। यहाँ तक आपको पाठ समझ में आया। उन्होंने सच्चे सुर की खोज कभी नहीं छोड़ी। और जैसा मैंने आपको पाठ के शुरू में ही बताया था कि ये मंदिर की चौखट पे, देवड़ी पे भी या देवड़ी पे भी, यानी कि देवड़ी यानी कि चौखट पे भी शहनाई बजाते थे, बालाजी मंदिर की चौखट पे, और साथ ही साथ ये शहनाई बजाते थे मुहर्रम में भी। मुहर्रम जो है बेसिकली देखो बच्चों, वो मुसलमानों के लिए एक शोक का त्यौहार है। हम हिंदू या काफ़ी धर्म वाले अक्सर सोचते हैं त्यौहार है मतलब सेलिब्रेट करना है धूमधाम से, त्यौहार है मतलब खुशी का कुछ रीज़न होगा। नहीं, मुहर्रम जो है वो इनके लिए शोक का कारण है, जिसमें सभी मुसलमान, सभी मुसलमान मैं नहीं कहूँगा, अगर मेरा अनुमान गलत नहीं है तो शायद शिया मुस्लिम जो है, शिया और सुन्नी होते हैं, शिया मुस्लिम जो है वो मुहर्रम धूमधाम से, सॉरी, मुहर्रम में शोक मनाते हैं, है ना। और इस समय कोई भी शुभ संगीत या मंगल ध्वनि नहीं बजाई जाती है, इसलिए बिस्मिल्लाह साहब आठवें दिन एक शोक की ध्वनि बजाते थे, है ना, अपनी शहनाई से। तो ये मुहर्रम में भी बजाते थे और साथ ही साथ ये ध्वनि बजाते थे मंदिर के बाहर भी, है ना। और उनके अपने कुछ शौक थे। उनका पहला शौक क्या था कि पक्का महल, पक्का महल एक जगह का नाम है जहाँ पे कुलसुम, ये शायद हलवाई का नाम है, पाठ में एग्जैक्टली नहीं दिया है, कुलसुम की देसी घी की कचौड़ियों को ये हमेशा याद करते थे। अब हम पाठ की एंड की तरफ पढ़ रहे हैं। कुलसुम की देसी घी की कचौड़ी, है ना, उसे ये हमेशा याद करते थे। साथ ही साथ ये अब स्लाइड को देखिए एक मिनट। फुर्सत के समय वे उस्ताद और अब्बा जान के काम को याद कर अपनी पसंद की सुलोचना, सुलोचना जी पर हम आएंगे, गीता बाली जैसे अभिनेत्रियों की देखी फिल्मों को याद करते थे।
है ना। वे बचपन की घटनाओं को याद करते थे, वे छुपकर नाना को शहनाई बजाते हुए सुनते थे। थोड़ी देर के लिए आप इसे छोड़ दीजिए और मेरी आवाज़ की ओर ध्यान दीजिए। अब तक हम कहाँ तक पहुँचे बच्चों, कि ये कभी-कभी, मैं फिर से बताता हूँ, कभी-कभी ये अपनी जवानी के दिनों को याद करते थे और जवानी के दिनों के अपने उस जुनून को याद करते थे। और दो चीज़ें हैं जो ये याद करते थे। पहली चीज़ जो मैंने आपको बताया, पक्का महल में कुलसुम हलवाई की कचौड़ियाँ जो होती थी, है ना, उसे ये याद करते थे। देसी घी की कचौड़ियाँ होती थी। बच्चों आजकल तो देसी घी के नाम पे ठग रहे हैं, पतंजलि कैसा काम कर रहा है मुझे नहीं पता, मैं मुझे अब तक अवसर नहीं मिला उनका देसी घी प्रयोग करने का, पर बाकी तो आप जानते ही हैं। एनीवेज, पॉइंट यहाँ पे ये है कि देसी घी की ये कचौड़ियाँ खाते थे उनकी, और उनको वो कचौड़ी पक्का महल नाम की जगह की बहुत पसंद थी। और एक और पाठ में अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है कि बच्चों घी को जब आप गर्म करते हैं, पता है, एक बड़ा सा कढ़ाई लीजिए ये और घी को गर्म कीजिए, और उसमें जैसे ही आप कचौड़ी डालते हैं, कचौड़ी फ्राई करते हैं ना, जैसे आप डालते हैं छश छन करके एक अजीब सी आवाज़ आती है ना, तो ये आवाज़ सुन सुन करके भी, इस आवाज़ में भी उस्ताद साहब को संगीत दिखता था, और इसलिए इन्होंने पाठ में इन कचौड़ियों को संगीतमय कचौड़ियों के नाम से संबोधित किया है कि जैसे कुलसम हलवाई वाला या हलवाई वाली, जेंडर मेंशन नहीं किया गया है पाठ में, ये आ, मतलब देसी घी में गाय का या भैंस का निकाला देसी घी में कचौड़ी डालते थे, ठंडी कचौड़ी, और एकदम से जो आवाज़ आती थी उसमें भी ये संगीत देख सकते थे। एक अच्छा संगीतकार वो है जिसे बांसुरी या मदिरा, मदि, नहीं मदिरा कुछ और हो गया, बांसुरी या मंजीरा दो तब वो शहनाई, सॉरी, तब संगीत सीखेगा, ज़रूरी नहीं है। वो तो इस वक्त बारिश की बूंदों के गिरने की गति में भी संगीत ढूंढ सकता है कि टपा टपा टप टप टपा टपा टप टप, समझ रहे हैं कि वो संगीत कहीं पे भी ढूंढ सकता है। इसलिए ये तो कचौड़ियों में भी संगीत ढूंढ लेते थे, है ना। और साथ ही साथ ये सुलोचना जी को याद करते थे। सुलोचना जी नब्बे या सत्तर, नहीं नब्बे भी नहीं, सत्तर या साठ के दशक की बहुत मशहूर अभिनेत्री थी, और ये उनकी कोई भी फिल्म जो है मिस नहीं करते थे। सुलोचना जी को कहीं ना कहीं ये मन से पसंद करने लगे थे और इसलिए ये सुलोचना जी का सम्मान करते थे। और पाठ में आगे क्या मेंशन किया गया है कि सुलोचना जी की फिल्में देखने के लिए उस समय छः पैसे की एक टिकट मिलती थी, है ना, थर्ड क्लास की। तो ये जाते थे और इधर उधर से पैसे जमा करके अपने नाना से, थोड़े अपने मामा से लेकर के, और कुछ पैसे अपनी तरफ से डाल करके टिकट लेके सुलोचना जी की हर फिल्म देखते थे। और जब भी सुलोचना जी का जिक्र होता था, हमारे जो उस्ताद साहब हैं।
उनके गाल लाल हो जाते थे, यानी कि वो कहीं ना कहीं इन्हें पसंद करते थे, है ना। और पाठ में जैसा मैंने आपको बताया था कि ये उनकी फिल्मों को याद करते थे और छुप करके कभी-कभी, अब स्क्रीन पे देखिए कि कैसे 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 वे छुप करके नाना को शहनाई बजाते हुए सुन, सुनते थे तथा बाद में उनकी मीठी शहनाई को ढूंढते थे। इसका क्या मतलब है, अब मेरी आवाज़ की ओर ध्यान दीजिए। मीठी शहनाई, इनके परिवार में सभी शहनाई बजाते थे, खास मम्मी के रिश्तेदार, इनके नाना जी, इनके मामा सादिक हुसैन, नहीं याद रहेगा चलेगा, दूसरा नाम याद रखना क्या, अली, अली बख्श, अली बख्श नाम है, है ना, इनके मामा का, जिन्होंने उस्ताद साहब को शहनाई बजाना सिखाया। तो होता यहाँ पे क्या है बच्चों कि इनके नाना जी भी शहनाई बजाते थे, तो ये उनको छुप छुप के सुनते थे शहनाई बजाते हुए। उस्ताद साहब अमीरुद्दीन या बिस्मिल्लाह खान साहब, सब एक ही का नाम है। तो ये सुनते थे और एकदम से क्या होता था, इनके नाना जब शहनाई बजा करके थक करके चले जाते थे तो ये पीछे से जा कर के खुद उस शहनाई को बजाने की कोशिश करते थे। लेकिन इनसे वो शहनाई नहीं बजती थी, क्योंकि शहनाई बजाना, शहनाई उठाना काफ़ी नहीं है, बजाना आना चाहिए। जैसे बच्चों धनुष कोई भी उठा सकता है, लेकिन धनुर्धारी हर कोई नहीं बन सकता, आर्चर हर कोई नहीं बन सकता। धनुर्धारी बनने के लिए धनुष चलाने की कला आनी चाहिए और उसे सीखने के लिए समय लगता है। ये तब की बात है जब ये सिर्फ छः सात साल के थे। तो अमीरुद्दीन बहुत छोटे थे, तो इनसे शहनाई बजती थी तो बहुत ख़राब तरीके से, क्योंकि ये सिर्फ फूंक मांगते, मारते थे, फूंक ढंग से नहीं मारते थे, तो शहनाई भी ढंग से नहीं बजती थी। तो इन्हें लगता था कि नाना जी के पास एक ऐसी शहनाई है जिसे ये मीठी शहनाई के नाम से संबोधित करते हैं, कि एक ऐसी शहनाई है जिससे हमेशा मीठे स्वर निकलते हैं, क्योंकि नाना जी तो बहुत अच्छी बजाते थे। तो ये सोचते थे कि ऐसी शहनाई है जो हमेशा अच्छी बजती है, वो नाना जी कहीं छुपा के रखते हैं और ये ख़राब वाली शहनाई रोज़ सामने रख देते हैं, है ना। बाद में उनकी मीठी शहनाई को ढूंढने के लिए एक एक कर शहनाई को फेंकते और कभी मामा की शहनाई पर पत्थर पटक पटक कर दाद देते। मामा की शहनाई पर पटक पत्थर पटक कर, यानी कि वो पत्थर से तोड़ नहीं देते शहनाई। ये तो इनके नाना जी जब बजाते थे, उनके जाने के बाद ये छुप करके उनकी मीठी शहनाई ढूंढते थे और ये अपने मामा को भी सुनते थे। और जब इनके मामा रियाज करते थे तो मतलब उनको इतनी अच्छी लगती थी शहनाई कि ये दूर ही ज़मीन पे कोई भी पत्थर कंकड़ पड़ा हो तो ये ज़ोर से मारते थे ज़मीन पर कि ये हुई ना बात, ये है ना, मतलब जोश में आकर के इसको कहते हैं सच्चा सुर, है ना। इस तरह से ये जाते थे। और जैसा मैंने बताया, सुलोचना जी की फिल्म देखने के लिए दो पैसे मामा, दो पैसे मौसी और दो पैसे नाना से लेकर घंटों लाइन में लगकर टिकट खरीदते थे सुलोचना जी की फिल्मों को देखने के लिए। और ये काशी के संगीत आयोजन में अवश्य जाते थे। काशी के संगीत आयोजन ये कहाँ होता था? ये विश्वनाथ मंदिर में हुआ था, देवों के देव महादेव के मंदिर में होता था, जहाँ पे हनुमान जयंती पे होता था ये, है ना। साल में एक बार, मैं बताना भूल गया था, हनुमान जयंती के दिन होता था। तो ये वहाँ जाते थे और जा कर के शहनाई बजाते थे। और बच्चों एक और इम्पॉर्टेंट डिटेल कि ये हमेशा काशी को बहुत पसंद करते थे, है ना। काशी जो है वो भारत के इतिहास में ही नहीं, विश्व के इतिहास में सबसे पुराने शहरों में से एक है। One of the most ancient cities, उसे आप काशी कह सकते हैं। इसका जिक्र मतलब रामायण में किया गया है, महाभारत में किया गया है, यानी कि त्रेता द्वापर, उसके पहले का तो मैं नहीं जानता, पर यानी कि हज़ारों सालों से इस नगरी का नाम है, इसलिए इसे राम की नगरी कहा गया है, है ना। काशी को, काशी को धर्म की नगरी कहा गया है, धर्म नगरी, स्वयं धर्मात्मा यहाँ पे आ चुके हैं, है ना। मर्यादा पुरुषोत्तम का नाम जुड़ा है काशी से, है ना। काशी अयोध्या एक नहीं है, लेकिन श्री राम काशी में भी आ चुके हैं, ठीक है। अब आपको ये याद रखना है कि काशी से इतना प्रेम करते थे, और काशी तो संगीत का शहर है, काशी दक्षिण में स्थित नहीं है। ये जो बालाजी मंदिर है जहाँ पे इन्होंने शहनाई बजाना सीखा, इनके मामा अली बख्श वहाँ शहनाई बजाते थे, ये भी वहाँ रियाज करने जाते थे उनके साथ। और रियाज करने जाते वक्त ये ऐसा रास्ता चुनते थे जिससे बतूलन भाई, बतूलन बाई का घर बीच में पड़े, जिससे वो थोड़ा संगीत सुन ले। तो इन्होंने शहनाई बजाना बालाजी मंदिर में सीखा। तो भले ही एक सच्चे मुसलमान थे, पर इन्होंने संगीत के प्रति श्रद्धा नहीं छोड़ी। ये जानते थे कि मैंने संगीत जहाँ बजाना सीखा, मेरे संगीत की तो जन्मभूमि है ना वो बालाजी मंदिर, और इसीलिए ये हमेशा बालाजी मंदिर की ओर अपनी शहनाई मोड़ करके शहनाई बजाया करते थे। और इनकी शहनाई इतनी अच्छी होती थी कि इनकी शहनाई को सुन करके लोग सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कहते थे, और ये कहते थे अलम, माफ़ कीजिएगा मैं ठीक से बता नहीं पा रहा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, यानी कि ये तो ईश्वर की कृपा है, ठीक है। बड़े कमाल के थे। इनके जीवन के तीन ही स्तंभ थे, माता गंगा, शहनाई और काशी। काशी छोड़ करके ये कभी नहीं गए। अरे खंड सालों इनको इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस से और इंटरनेशनल म्यूज़िक फेस्टिवल से ऑफर आए, ये बोले मैं क्यों काशी छोड़ के जाऊं, अरे इसी बालाजी मंदिर में तो मेरे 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 संगीत ने जन्म लिया, है ना। और एक और पाठ में ये भी मेंशन किया गया है कि एक बार जब ये शहनाई बजाना सीख रहे थे बालाजी मंदिर के पास अपने मामा अली बख्श से, तो एक फ़कीर ने इन्हें सुनता सुना था शहनाई बजाते हुए और इनसे बस खुश होकर के कहा था बजा बजा। और ये हमेशा कहते थे कि शायद ये मेरी जो सफलता है ये मेरी अपनी नहीं है, ये उस फ़कीर की दुआ है जिसने बस खुश होके कहा था बजा बजा, और आज तक मैं अस्सी वर्ष का हो गया हूँ लेकिन शहनाई बजाए जा रहा हूँ। और इन्हें भारत रत्न भी मिल गया। और पाठ में एक घटना का जिक्र है कि जब इन्हें भारत रत्न मिल गया तो एक बार यूँ हुआ था, बच्चों मेरी आवाज़ की ओर ध्यान दीजिए, स्क्रीन की ओर नहीं, कि ये फिर बहुत बच्चों को सिखाने लगे शहनाई बजाना। तो कई लड़के लड़कियां युवा इनके पास आते थे शहनाई बजाना सीखने। तो एक बार क्या हुआ कि एक छोटी सी लड़की ने जो इनके पास शहनाई बजाने आती थी, सॉरी शहनाई बजाना सीखने आती थी, उन्होंने उससे इनसे पूछा कि अरे बाबा जी, मतलब बाबा जी नहीं पर अरे बाबा, अरे गुरुदेव, ये ये आप क्या कर रहे हैं? आपको भारत रत्न मिल चुका है, लेकिन फिर भी आप ये फटी तहमत, तहमत पाठ शब्द में यूज़ किए, सॉरी शब्द पाठ में यूज़ किया गया, तहमत यानी कि लुंगी, कि आप अभी भी फटी लुंगी पहनते हैं। यानी कि इनकी लुंगी बहुत ज़्यादा फटी नहीं थी, पर छेद होते थे उसमें कई सारे, या कहीं साइड से थोड़ी फटी होती थी तो उसको मोड़ करके बांध लेते थे ये, है ना। जैसे आप लेस बांधते हैं वैसे लुंगी फट गई तो उसको ये बांध देते थे, है ना। तो ये फटी लुंगी पहनते थे। तो उन्होंने बोला, है ना, कि उन्होंने बोला कि आप फटी लुंगी क्यों पहनते हैं? तो हंस करके इन्होंने क्या कहा उस्ताद साहब ने कि भग पगली, है ना, कि फटी लुंगी तो मतलब ये हमेशा कहते थे कि लुंगी फटी है तो सिल जाएगी, पर मेरे खुदा से, मेरे मौला से बस यही दुआ है कि वो फटा हुआ सुर ना बख्शे, है ना। और ये भारत रत्न हमें शहनाई की वजह से मिला है, लुंगी से थोड़ी मिला है। बनाव श्रृंग श्रृंगार देखते रहे तो सारी उम्र ही निकल जाएगी, अगर तुम्हारी तरह सिर्फ हम चमक धमक देखते रहे तब तो सारी उम्र ही निकल जाएगी, इन्होंने ये कहा था। और साथ ही साथ ये हमेशा यही कहते रहे, और लास्ट में ये भी कहा कि ठीक है अब से नहीं पहनूंगा, कि बच्ची का भी दिल रख लिया, लेकिन उसे एक सीख भी दे दी कि फटी हुई धोती सिल सिली जा सकती है, फटा हुआ सुर नहीं सिला जा सकता, है ना। और अपने मालिक से दुआ करते थे कि मतलब कभी ना कभी खुश होकर के तो वो इन्हें सच्चे सुर बख्श देगा। और इन्होंने हमेशा दो कौमों की एकता और भाईचारे के साथ रहने की प्रेरणा देते रहे। नब्बे वर्ष की उम्र में 21 अगस्त को उन्होंने दुनिया से विदा ले ली, है ना। वे भारत रत्न, अनेक विश्वविद्यालय की मानद उपाधियां व संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार तथा पद्म भूषण और पुरस्कारों से जाने नहीं जाएंगे, बल्कि अपने अजय संगीत यात्रा के नायक के रूप में पहचाने जाएंगे। अजय यानी कि जिस पे कोई विजय नहीं प्राप्त कर सकता। जैसे श्री राम को अजय कहा जाता है कि उनके ऊपर कोई विजय प्राप्त कर ही नहीं सकता, उन्हें कोई हरा नहीं सकता, उन्हें कोई जीत नहीं सकता। तो ये अजय है, इनकी जो लेगेसी है, इनकी जो धरोहर है उस्ताद साहब की, ये बड़ी कमाल की है, है ना। ये सारे इनके पुरस्कार है। लेकिन और एक डिटेल जो मैं आपको बता दूं कि पाठ में ऐसे भी एक दौर का जिक्र किया गया है। इनका निधन जो है वो 2006 में हुआ, पर 2002 में करीब ऐसा भी दौर आया जब ये काफ़ी थोड़े निराश से हो गए, क्योंकि समय बहुत तेज़ी से बदलने लगा। अब ये कुलसम कचौड़ी वाले जो थी वो अब नहीं रहे, और आजकल कोई देसी घी में, 2002 की बात है, अभी भी आज तो और हालत ख़राब हो गए हैं, 2002 में भी लोगों ने देसी घी में कचौड़ियाँ डालना, सॉरी तलना बंद कर दिया।
और सारी कचौड़ी वाले जा चुके थे। मतलब कोई कचौड़ी बेचना ही नहीं चाहता, सब बच्चों को पढ़ा लिखा के शहर भेजने लगे थे। और देसी घी में भी अब वो बात नहीं रही, क्योंकि अब मिलावटी घी आने लगा था, है ना। कौन गाय पाले, भैंस पाले, सेवा करे, दूध निकाले, दूध से क्रीम, क्रीम से घी निकाले, है ना। उससे अच्छा है सीधा जाओ मार्केट से खरीद लो, और उस घी में तो देसी घी वाली बात होती नहीं है। तो इन्हें ये हमेशा बुरा लगता था, और इन्हें बुरा लगता था कि आजकल संगीतकारों का कोई सम्मान नहीं करता और अदब का ज़माना नहीं रहा। और पक्का महा महल जहाँ से ये कचौड़ियाँ खाते थे, कौन सी संगीतमय कचौड़ियाँ खाते थे, अब वो जगह बदल चुकी है। और हमेशा वो काशी का सम्मान करते रहे और उन्हें दुख हुआ कभी ना कभी अंत में कि काशी बदल गई है। लेकिन पाठ में ये भी लिखा गया है कि वो जानते थे कि काशी में आज भी सच्चे सुर के सूरमा पैदा करने का सामर्थ्य है। बच्चों, मैं हूं शुभम गुप्ता, ये था पाठ। हम जल्दी इस पाठ के प्रश्न उत्तर के साथ हाजिर हो, हाजिर होंगे। आपके समय के लिए शुक्रिया।